हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं दो हज़ार सात में आई एक रोमांस कॉमेडी movie को जिसका नाम है वर्जिन टेरिटरी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। movie की शुरुआत होती है और हम लोरेंजो नाम के एक लड़के को देखते हैं जो जर्बिनो नाम के एक आदमी से बचकर भाग रहा था। लोरेंजो यहाँ किसी तरह से जर्बिनो से बचकर भाग जाता है, लेकिन जर्बिनो अपने आदमियों से लोरेंजो को कैसे भी करके उसे पकड़ने के लिए कहता है। हम देखते हैं कि लोरेंजो अपने दोस्त के पास आता है। लोरेंजो के दोस्त इसे शहर से बाहर जाने के लिए कहते हैं ताकि जर्बिनो के आदमी इसे ढूंढ ना पाए। लोरेंजो भी अपने दोस्त की बात मानता है और ये घोड़े पर बैठकर यहाँ से चला जाता है। इसके बाद हम पेम्पिनिया नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि यहाँ पर रो रही थी क्योंकि कुछ दिन पहले ही पेम्पिनिया के माता पिता प्लेग बीमारी की वजह से मर गए थे। पेम्पिनिया यहाँ पर रो ही रही थी कि तभी यहाँ पर जर्बीना आता है। जर्बिनो यहाँ पेम्पिनिया से कहता है कि अब ये अकेली है तो अब ये क्या करेगी क्योंकि इसके माता पिता अब तो इस दुनिया में नहीं रहे। ये सुनकर पेम्पिनिया जर्बिनो से कहती है कि कुछ दिनों में रशिया का राजा जर्जेस्की यहाँ पर आने वाला है और ये उससे ही अपनी शादी करेगी। ये कहकर पेम्पिनिया यहाँ से जाने लगती है कि तभी जर्बिनो इससे कहता है कि तुम्हारे फादर ने मुझसे ढेर सारे पैसे लिए थे, इसलिए उनके मरने के बाद उनकी सारी दौलत मेरी हो गई है। जर्बिनो पेम्पिनिया से कहता है कि तुम्हारे पास केवल ये घर बचा है और अगर तुम इस घर को अपने पास में रखना चाहती हो तो तुम्हें मेरे साथ में शादी करनी पड़ेगी। इसके बाद हम जर्बिनो के आदमी जब यहाँ से आगे चले जाते हैं तब लोरेंजो पेड़ से उतर रहा था कि तभी पेड़ की डाली टूटने की वजह से लोरेंजो जमीन पर गिर जाता है और यहीं पर बेहोश हो जाता है। हम देखते हैं कि कुछ नन लोरेंजो के पास आती है जो इसे उठाकर चर्च में लेकर आती है। चर्च में दो नन लोरेंजो को बेहोश देखकर इसे अजीब तरीके से छूने लगती है, लेकिन हम देखते हैं कि लोरेंजो को अब होश आ गया था, लेकिन ये जानबूझकर बेहोश होने का नाटक करता है। एक नन लोरेंजो को किस करने जा रही थी कि तभी इनकी हेड यहाँ पर आती है। अपनी सीनियर को देखकर ये दोनों लोरेंजो से दूर हो जाती है। ये दोनों अपने सीनियर को बताती है कि ये आदमी एक गूंगा बहरा है। इनकी बात सुनकर सीनियर नन काफी खुश होती है क्योंकि इन्हें एक गूंगा बहरा ही आदमी चाहिए होता है ताकि वो यहाँ चर्च का काम कर सके। सीनियर लोरेंजो को यहाँ काम पर रख लेती है। इसके बाद हम लोरेंजो को देखते हैं जो कि नहा रहा था कि तभी दो नन इसके पास आती है। ये दोनों लोरेंजो के साथ यहाँ नहाने लगते हैं। लोरेंजो भी यहाँ गूंगा बहरा बनने का पूरा फायदा उठाता है और ये इन दोनों के साथ यहाँ पर खपाखप भी करता है। इसके बाद हम पेम्पिनिया को देखते हैं जो जर्बिनो से अपना पीछा छुड़ाने के लिए ये एक चर्च में आती है और ये वही चर्च होता है जिसमें लोरेंजो गूंगा बहरा बनकर काम कर रहा था। दो नन जब पेम्पेनिया को कपड़े पहना रही थी तब पेम्पेनिया यहाँ लोरेंजो को देखती है। पेम्पेनिया इनसे लोरेंजो के बारे में पूछती है, तब ये नन इसे बताती है कि वो यहाँ का माली है जो चर्च की देखभाल करता है, लेकिन अफसोस की बात ये है कि वो एक गूंगा बहरा है जिसकी वजह से वो सुन और बोल नहीं सकता। कुछ समय बाद लोरेंजो को एक नन बुलाती है, इसलिए लोरेंजो उस नन के साथ झाड़ियों में जाता है। लोरेंजो उस नन के साथ झाड़ियों में खपाखप करने लगता है। लोरेंजो खपाखप कर ही रहा था कि तभी पेम्पेनिया यहाँ पर आ जाती है जो ये सब देख लेती है। ये देख पेम्पेनिया को काफी जलन महसूस होती है क्योंकि ये खुद लोरेंजो को पसंद करने लगी थी। इसके बाद हम रशिया के राजा जर्जेस्की को देखते हैं जो कि पेम्पेनिया के राजमहल में आता है, लेकिन जर्बिनो जर्जेस्की से कहता है कि पेम्पेनिया ने भागकर अपनी शादी कर ली है। ये सुनकर जर्जेस्की को काफी बुरा लगता है और ये यहाँ से अपने शहर के लिए निकल जाता है। लेकिन रास्ते में एक आदमी जर्जेस्की को रोकता है और कहता है कि पेम्पेनिया कई दिनों से इसका दूसरे शहर में इंतजार कर रही है। ये सुनकर जर्जेस्की अपने आदमियों के साथ उस शहर में जाने के लिए निकल जाता है। इसके बाद हम लोरेंजो को देखते हैं जिसके पास दो नन खाना लेकर आती हैं, क्योंकि अब इन्हें भी पता चल गया था कि लोरेंजो सभी नन के साथ में खपाखप कर रहा था, इसलिए ये दोनों भी लोरेंजो के साथ खपाखप करना चाहती थी। लोरेंजो भी इनकी बात खुशी खुशी से मान लेता है और ये इनके साथ यहीं पर खपाखप करता है। इसके बाद हम पेम्पेनिया को देखते हैं जो लोरेंजो की तरफ अट्रैक्ट हो रही थी, क्योंकि इसे अब लोरेंजो से प्यार जो हो गया था। एक दिन पेम्पेनिया लोरेंजो को गाना गाते हुए देख लेती है और ये जान जाती है कि लोरेंजो गूंगा बहरा नहीं है। एक दिन पेम्पेनिया अकेले लोरेंजो के पास आती है। पेम्पेनिया यहाँ लोरेंजो के पास आकर उसकी आंखों पर पट्टी बांध देती है। पट्टी बांधकर पेम्पेनिया यहाँ अपना नकाब उठाकर कहती है कि ये इससे प्यार करती है और इसकी वजह से ये इसके साथ शादी भी करना चाहती है। पेम्पेनिया यहाँ लोरेंजो को एक किस करके चली जाती है। ये किस लोरेंजो को काफी अच्छा लगता है, लेकिन उसकी आंखों पर पट्टी बंधी थी इसलिए वो देख नहीं पाता कि ये लड़की आखिर थी कौन। अगले दिन पेम्पेनिया अपनी सीनियर को बता देती है कि इनके यहाँ जो माली काम कर रहा है वो गूंगा बहरा नहीं बल्कि वो सुन और बोल सकता है। दरअसल पेम्पेनिया यहाँ सीनियर को सच इसलिए बताती है ताकि लोरेंजो अब किसी के साथ घपाघप ना करे। इस बात से सीनियर लोरेंजो के ऊपर काफी गुस्सा होती है, इसलिए ये लोरेंजो को लात मारकर चर्च से बाहर निकाल देती है। हम देखते हैं कि पेम्प घर पर लेकर आती है। इसके बाद हम जर्जेस्की को देखते हैं जो कि पेम्पेनिया को ढूंढ रहा था। जर्जेस्की यहाँ एक लड़की को देखता है। ये लड़की जर्जेस्की को देखते ही उसके ऊपर लट्टू होने लगती है। जर्जेस्की इससे पूछता है कि क्या तुम पेम्पेनिया को जानती हो? तो ये लड़की यहाँ झूठ बोलती है और कहती है कि यही तो है पेम्पेनिया।
ये सुनकर जर्जेस्की इससे कहता है कि तुम्हारे फादर ने मेरी शादी तुम्हारे साथ में तय की थी, इसलिए मैं तुमसे शादी करने आया हूँ। दरअसल जर्जेस्की ने पेम्पेनिया को पहले कभी भी नहीं देखा था, इसलिए ये इस लड़की को ही पेम्पेनिया मान लेता है। दूसरी तरफ हम असली वाली पेम्पेनिया को देखते हैं जो लोरेंजो को लेकर अपने घर पहुंच गई थी। बातों ही बातों में लोरेंजो पेम्पेनिया से कहता है कि ये जिस चर्च में काम करता था इसे वहाँ की एक लड़की से प्यार हो गया था, लेकिन उस लड़की ने इसकी आंखों पर पट्टी बांधकर इसे किस किया था, इसलिए ये उसका चेहरा नहीं देख पाया। पेम्पेनिया समझ जाती है कि लोरेंजो इससे सच में प्यार करता है। पेम्पेनिया लोरेंजो को बताने जा रही थी कि यही वो लड़की है जिसने इसे उस दिन किस किया था। पेम्पेनिया यहाँ पर कुछ बताती कि उससे पहले ही यहाँ पर जर्बिनो आ जाता है। जर्बिनो जब यहाँ लोरेंजो को देखता है तब ये इस पर काफी गुस्सा होता है। जर्बिनो यहाँ लोरेंजो के साथ लड़ने लगता है। जर्बिनो लोरेंजो को मारने ही वाला था कि तभी यहाँ पर पेम्पेनिया आती है और ये जर्बिनो से कहती है कि अगर इसने लोरेंजो को मारा तो ये इससे कभी भी शादी नहीं करेगी। ये सुनकर जर्बिनो लोरेंजो को नहीं मारता और ये लोरेंजो को पकड़कर इसे कैद खाने में डाल देता है। अगले दिन पेम्पेनिया जर्बिनो से कहती है कि कल ये इससे शादी करेगी, इसलिए ये चाहती है कि जर्बिनो लोरेंजो को कैद खाने से आजाद कर दे। जर्बिनो पहले तो पेम्पेनिया की बात नहीं मानता, लेकिन पेम्पेनिया इससे कहती है कि जब तक ये लोरेंजो को आजाद नहीं करेगा तब तक ये इससे शादी नहीं करेगी। अब ना जाकर भी जर्बिनो लोरेंजो को छोड़ देता है। कैद से छूटने के बाद लोरेंजो यहाँ से जाने लगता है, लेकिन वो सोचता है कि अगर ये आज जर्बिनो से जिंदा बचा है तो सिर्फ पेम्पेनिया की वजह से, क्योंकि अगर पेम्पेनिया नहीं होती तो जर्बिनो इसे मार डालता। लोरेंजो कैद से छूटने के बाद वापस से पेम्पेनिया के पास आता है। ये देखता है कि जर्बिनो पेम्पेनिया के साथ जबरदस्ती शादी कर रहा था। हम देखते हैं कि यहाँ पर जर्जेस्की भी आ जाता है जिसके पास गन होती है। गन देखकर जर्बिनो इससे डर कर भागने लगता है। अब लोरेंजो भी यहाँ पर आ चुका था, इसलिए ये जर्बिनो के आदमियों से लड़ने लगता है। जर्जेस्की और लोरेंजो जर्बिनो के कई सारे आदमियों को मार देते हैं। आखिरी में जर्जेस्की जर्बिनो से लड़ता है और ये इसे भी मार देता है। अब पेम्पेनिया यहाँ पर आती है जो जर्जेस्की से कहती है कि वो इससे शादी नहीं कर सकती क्योंकि ये लोरेंजो से प्यार करती है। जर्जेस्की जब पेम्पेनिया का चेहरा देखता है तब वो कहता है कि तुम पेम्पेनिया नहीं हो क्योंकि मैंने उसे देखा है। तभी यहाँ पर वो दूसरी लड़की आती है जो जर्जेस्की को झील पर मिली थी। ये लड़की पेम्पेनिया की फ्रेंड मालिशा होती है। मालिशा को देखकर जर्जेस्की कहता है कि मैं तो इससे ही शादी करूंगा। हम देखते हैं पेम्पेनिया लोरेंजो के पास आती है और इसे अपने साथ शादी के लिए कहती है, लेकिन लोरेंजो कहता है ये इससे शादी नहीं कर सकता क्योंकि ये किसी और से प्यार करता है। ये सुनकर पेम्पेनिया कहती है कि ठीक है, तुम उसी से शादी करना, लेकिन तुम मुझे यहाँ पर एक बार किस करके जाओ। लोरेंजो यहाँ ना चाहकर भी पेम्पेनिया को किस करता है। पेम्पेनिया को किस करने की वजह से लोरेंजो को पता चल जाता है कि पेम्पेनिया ही वो लड़की है जिसने इसे चर्च में इसकी आंखों पर पट्टी बांधकर इसके साथ में किस किया था। ये जानकर लोरेंजो काफी खुश होता है। इसी के साथ ये movie यहीं पर खत्म हो जाती है। Thanks for watching.